Hey guys, welcome to Physics in Playground. बहुत सारे अभी अफवाह चल रहे हैं और बहुत सारे अभी Rumours भी निकल रहे हैं कि नीट का जो फर्स्ट ऑफ अगस्त को एग्ज़ाम होने वाला है वो पोस्टपोन्ड हो जाएगा। दिल्ली के सीएम ने भी अभी बोला कि सीबीएसई बोर्ड को कैंसिल कर दो, सेंटर बोर्ड से अपील की है। तो देखो, एक बात पहले क्लियर कर देता हूँ, आपका सीट ना दिल्ली के सीएम दिलाएंगे, आपका सीट मेडिकल कॉलेज में ना ही पीएम दिलाएंगे। आपका सीट कोई नहीं दिलाएगा। अगर आपका सीट मिलेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ आपके हार्डवर्क से, आपके पढ़ाई से। तो इधर उधर टाइम वेस्ट करने से अभी क्या होता है ना, अभी वीडियो बनेगा, बहुत कुछ बनेगा, तो बहते गंगा में सब हाथ धो लेंगे, समझ रहे हो ना। तो बस उन सब चीज़ों से बचना। बहुत सारे स्टेट के एग्ज़ाम भी कैंसिल हो गए हैं, क्लास टेन के हुए हैं, क्लास ट्वेल्व के नहीं। क्लास टेन में उन लोगों को प्रमोट कर दिया जाएगा, एग्ज़ाम नहीं होगा उन लोगों का। बहुत सारे ऐसे स्टेट है जो कि स्टेट बोर्ड कैंसिल कर चुके हैं, बट याद रखना क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम नहीं किए हैं। सो बहुत कुछ होगा अभी, लॉकडाउन भी में भी आ सकता है दो वीक के लिए या तीन वीक के लिए, वैसा नहीं होगा बट होगा। अब किसी को लग रहा होगा लॉकडाउन तो पहले से जो भी है वो नाइट कर्फ्यू है I think, और सही तरीका का लॉकडाउन तो इंडिया में कभी हुआ ही नहीं। लॉकडाउन मतलब क्या होता है, घर के आगे ताला लगना। हम लोगों ने किया है, चार सौ पाँच सौ लोग थे, नहीं फोर हंड्रेड थर्टी टू के करीबन थे। एक प्रेग्नेंट वुमेन भी थी, एक छः महीने का बच्चा भी था हमारे साथ में। बट वहाँ पे क्या था ना, लोग कम थे, रिसोर्सेज अनलिमिटेड थी, तो हम लोगों के लिए उतना कोई डिफ़िकल्ट वाला काम था नहीं, सारा कुछ बना बनाया मिल रहा था, समझ रहे हो ना, जो भी चाहिए सारा गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रहा था। तो वो चीज़ अलग है, घर में ताला आप नहीं लगा सकते हो, समझ सकता हूँ मैं। जो भी होगा नॉर्मल रहेगा। और ये बहुत अच्छा टाइम है आप लोगों के लिए कि सिर्फ और सिर्फ आप लोग पढ़ाई पे फोकस करो। प्लस आपका अगस्त में एग्ज़ाम है, फर्स्ट ऑफ अगस्त, अच्छा खासा आपके पास टाइम है। इसको ज़्यादा एक्सटेंड अब ना ही कराओ, बहुत सारे स्टूडेंट भी आ जाएंगे। एक बात सोचो ना, कभी इलेक्शन बोलते हैं वो लोग कि इलेक्शन पोस्टपोन करवा दो, इलेक्शन कभी पोस्टपोन नहीं करवाते। बिहार का इलेक्शन हुआ, अभी कलकत्ता का चल रहा है, कोलकाता भी बोलते हैं, इनका चल रहा है, तो अब सारा कुछ हो रहा है, बट कभी ये पोस्टपोन नहीं होता। बट स्टूडेंट बच्चे हैं तो मज़े ले लेते हैं और कुछ नहीं, समझे, आपके मज़े ही लिए जाते हैं और कुछ नहीं लिए जाते हैं। सो एट the end बस इतना जानो कि फर्स्ट ऑफ अगस्त को ही एग्ज़ाम हो रहा है, जो भी होगा देखा जाएगा, बट इतना लेकर के चलो फर्स्ट ऑफ अगस्त एग्ज़ाम होगा और उसके लिए प्रिपेयर करो। करना कैसे है, बायो में तीन सौ साठ में तीन सौ साठ, कैम में वन सिक्सटी, फिजिक्स में देखो सारे थके हुए हैं अभी, तो शायद पेपर समझो कि ट्वेंटी ट्वेंटी के जैसा ही रहेगा, समझे। पेपर उतना भी डिफ़िकल्ट नहीं जाएगा और उतना भी आसान नहीं रहेगा, एवरेज बोल सकते हो, एवरेज से भी बिलो एवरेज रहेगा, समझे।
तो उस तरीक़ा से पढ़ो कि आप लोग जा कर के वहाँ पे अगर इजी क्वेश्चन आता है तब तो करके ही आना। 180 में 180 भी ला देंगे फिजिक्स में अगर इजी रहा तो। कॉन्सेप्चुअल रहेंगे, छः से सात क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल रहेंगे ही रहेंगे। न्यूमेरिकल सॉल्व करना रहेगा, किस किस में करना होता है, electric current, alternating current, magnetic effect of current, thermodynamics और आप लोगों का मॉडर्न फिजिक्स, खास करके सेमीकंडक्टर, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से आपका कॉन्सेप्ट ज़्यादा पूछते हैं। और किस में आपका न्यूमेरिकल ग्रेविटेशन में पूछेंगे, दो दो न्यूमेरिकल रहेंगे, वो दोनों न्यूमेरिकल फार्मूला बेस्ड सॉल्व कर लेना। वर्क पावर एनर्जी और आप लोगों का S H M and wave से आप लोगों का न्यूमेरिकल रहेगा। फ्रिक्शन से भी एक न्यूमेरिकल रहेगा, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन से एक न्यूमेरिकल रहेगा, यूनिट डायमेंशन मेजरमेंट से एक आप लोगों का न्यूमेरिकल रहेगा। परसेंटेज वाला क्वेश्चन देख लेना, फिजिक्स के लिए वो इंपॉर्टेंट है। कैम में मैक्सिमम ऑर्गेनिक में आपका कॉन्सेप्चुअल ही रहता है, सारा कुछ कॉन्सेप्ट रहता है, वहाँ न्यूमेरिकल सॉल्व करना नहीं है। इनऑर्गेनिक में थोड़ा पी ब्लॉक रट लेना, अगर नहीं कुछ हो पा रहा है तो थोड़ा रट लो, ठीक है। एन सी ई आर टी का इंटरनल एक्सटर्नल जितने भी क्वेश्चन है थोड़ा रट लो, और जेई मेंस और जेई एडवांस का क्वेश्चन कर लो, एस ब्लॉक पी ब्लॉक का। डी एफ से आप लोग थोड़ा मैग्नेटिक मोमेंट देख लेना, फिर से केमिकल बॉन्डिंग कॉन्सेप्चुअल रहेगा, हाइब्रिडाइजेशन वगैरह देख लेना, एम ओ टी देख लेना, एम ओ टी से क्वेश्चन आएगा। पीरियोडिक टेबल से एक रेडियाई पे क्वेश्चन वो लोग कर सकते हैं, एटॉमिक रेडियाई या स्ट्रेंथ पे, बॉन्ड स्ट्रेंथ पे कर सकते हैं, या बॉन्डिंग एनर्जी, बॉन्ड एनर्जी पे, समझे। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से आपका आइसोमेरिज्म से आ सकता है, और आइसोमेरिज्म काफ़ी, आइसोमेरिज्म से आप लोगों का पूछा जा सकता है, ऑप्टिकल या ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। और एक स्टेरियो केमिकल सीरीज है, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, तो वो देख लेना, उसका ऑर्डर देख लेना, एक ऑर्डर होता है। ऐसे करके ही पढ़ना है यार, पढ़ोगे तो क्या नहीं होगा, सब कुछ होगा, सारा कुछ याद है, अभी तक सारा कुछ याद है मुझे। तो इस तरीक़ा से होता है, समझे। ऐसे करके पढ़ो तो सारा कुछ हो जाएगा। बायो में वही है, प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करो, कहाँ जेईई मेंस के करने, कहाँ क्या करना है, एट्टी डेज़ का शेड्यूल सारा कुछ मैंने दे रखा है। तो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करो, और पढ़ाई बड़ा इंटरेस्टिंग है, सही बता रहा हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है, समझे। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thanks and best of luck for your exam.